ये क्लैपिंग की आवाज़ जो आपको आ रही है ये Hisar के Qrius Classes से आ रही है और Qrius Classes ने इस बार भी टॉप कर दिया, कमाल कर दिया। इस खबर को आप लास्ट तक देखेंगे तो आपके बच्चे भी हिंदुस्तान में टॉप करेंगे और टॉप से टॉप Institute में एडमिशन लेने के लायक बन जाएंगे। एक बार कोई टॉपर रहता है तो आपको लगता होगा कि ये बाई चांस हो गया है, बाई लक हो गया है, और दूसरी बार कोई टॉपर रहता है या टॉप पे आता है तो फिर आपको लगता है कि यार Institute वाले हैं, थोड़ी मेहनत इस साल भी कर ली होगी, चलता है। फिर तीसरी बार भी हो सकता है कि आपके पास में कोई एक्सक्यूज़ हो कि ये Institute Hisar में टॉप कैसे हो सकता है। चौथी बार, और जब मैं कहूँ कि पांच बार अगर लगातार कोई Institute टॉप करता है, उसका बच्चा Physics में हंड्रेड परसेंटाइल लेके आता है, तो फिर आपके पास में जवाब नहीं होगा और आप कहेंगे वाकई Institute तो कमाल का है, या फिर Shobhit Sir के पास में आंसर की रहती है जो बता देते हैं बच्चों को कि भाई ये आंसर की ले जाओ, सवाल यही आएंगे, जवाब यही आएंगे, सब कुछ यही आएंगे। लेकिन ऐसा होता नहीं है, टॉपर तो टॉपर ही होते हैं, क्योंकि पूरे हिंदुस्तान का एक ही टेस्ट होता है JEE Mains. और JEE Mains का जब रिजल्ट आया तो पता लगा कि Hisar के Qrius Classes ने Physics में हंड्रेड परसेंटाइल लिए हैं बच्चे ने, और बच्चा मेरे साथ है, ये रहा, ये बच्चा मेरे साथ है, इसके हंड्रेड में हंड्रेड परसेंटाइल है, मतलब एक भी सवाल में गलती नहीं है। ये कमाल की बात है। और पूरे Hisar में, Hisar जो है एजुकेशन का हब है, Coaching सेंटर्स का हब है, लेकिन एक भी Institute इस Institute के बराबर में नहीं है, बराबर में खड़ा हुआ नहीं आ रहा है, क्योंकि Physics में हंड्रेड परसेंटाइल किसी के भी नहीं है, और आज आज नहीं है, पिछले पाँच साल से नहीं है। Shobhit Sir के लिए एक बार तालियां बज जाएं भाई। Shobhit Sir इस वक्त मेरे साथ हैं, खुद Physics पढ़ाते हैं, Institute जो है चलता है, यहाँ पर JEE Mains का रिजल्ट आया है और एक बच्चे ने तो हंड्रेड परसेंटाइल लिया है, लेकिन उसके अलावा आठ तो ऐसे हैं जिनके 99 से अबोव हैं
और दस बच्चे, दस बच्चे वो हैं जिनका Physics में 99 से ज़्यादा परसेंटाइल है।
जबरदस्त है, इतने इतने मतलब अचीवमेंट्स हैं, मुझे तो याद ही नहीं रहेंगे सारी, इनसे पूछेंगे। पहली बात तो Shobhit Sir, ये सच्ची बता दो, कोई की तो नहीं होती आपके पास?
देखो सर, की तो मैंने लास्ट टाइम भी आपको बताया था, ऐसा कुछ नहीं होता। बात ये कि इस बार हमारी तैयारी कुछ अलग ही थी और हमें तो लगता था कि सिर्फ एक स्टूडेंट हंड्रेड परसेंटाइल नहीं लाएगा, बहुत सारे बच्चे लाएंगे। मैं आपको बता देता हूँ कि जो रिजल्ट आया उसमें लगभग चार पांच बच्चे ऐसे हैं जिनका स्कोर या तो 95 है या फिर 100 है। मतलब एक बच्चे का 100 है, बाकी सबका 95 या 96 नंबर है। मतलब वो भी अगर मान लो एक सिली मिस्टेक ना करते तो 100 परसेंटाइल के बराबर होते। जैसे मैं आपको बताना चाहूँगा, आदित्य का, आदित्य का एक सवाल गलत है, मतलब इसका 95 स्कोर है, ठीक है।
आगे आ जाए, आगे आ जाए।
और, और तेजस का भी, तेजस का भी एक ही सवाल में गलती है। अभिमन्यु मलिक का 90।
अच्छा, ये जो है ना बेटा जो है, इसका देखो चेहरा थोड़ा सा मायूस है, इसका एक सवाल गलत हो गया, इसलिए थोड़ी सी परेशानी है।
ऐसे ही बस ऐसे ही होता है।
नहीं देखो बच्चे कमाल के बच्चे हैं कि मतलब एक सवाल, सिर्फ एक सवाल गलत है। अच्छा, सौ के सौ जो जिसके हैं, ये बेटा गया हर्षित के, हर्षित तनेजा, सौ के सौ सही हो गए, सौ के सौ Shobhit Sir एक मिनट आगे आ जाए। सौ के सौ तो जो है ना, कई बार किसी को पर्ची दे देना वो भी नहीं कर पाता, नकल उसमें भी गलती हो जाती है कहीं ना कहीं। तो ये कैसे संभव है कि भाई सौ के सौ सही करके आ रहे हैं?
देखो, उस केस में क्या है ना कि मतलब जब हमारे Institute में बच्चे देखते हैं कि जैसे मैं जूनियर्स की बात करता हूँ, इन बच्चों ने लास्ट ईयर आपका कवर किया हुआ इंटरव्यू देखा, संभव ने जब हंड्रेड %ile स्कोर किया था, तो बच्चों को एक मोटिवेशन मिलता है कि हम भी नेक्स्ट टाइम ट्राई करेंगे। इस बार भी बहुत सारे बच्चों ने ट्राई किया, कुछ बच्चे मतलब हर्षित का बना, कुछ बच्चे बहुत पास आकर के रुक गए, ठीक है। और जब हमने इस बार का स्कोर भेजा अपने जूनियर्स को, अपने Students को, तो उनका लिखा हुआ यही आया कि सर नेक्स्ट टाइम हम कोशिश करेंगे। तो ये जो एक पैटर्न बनता आ रहा है, ये जो मोटिवेशन मिलता है बच्चों को तैयारी करने के लिए और हंड्रेड %ile टारगेट करने के लिए, उसी से हर साल कहीं ना कहीं ये बात बन पा रही होती है।
देखो, कुछ ना कुछ तो है जो आप सीक्रेट जो छुपा रहे हैं, या तो कोई तरीका ऐसा आपने आपके पास में है जो औरों के पास में नहीं है, क्योंकि पाँच साल से लगातार मैं नहीं मान सकता भाई, मतलब कोई जो है ना, बच्चे तो सबके पास होते हैं, एक से एक पढ़ने वाले भी होते हैं, पढ़ाकू भी होते हैं, तो तरीके में फ़र्क है, या फिर कोई चीज़ तो है जिसको आप रिवील करना चाहेंगे नहीं, मुझे मालूम नहीं।
देखो सर, मैं तो इस बात को नहीं टारगेट करता कि ये करना, मैं अपना तो यही होता है कि आया पढ़ा दिया। मतलब आप अगर इस बात के बारे में बच्चों से ही पूछें कि भाई इनको क्या डिफरेंट लगा या फिर इनको कैसे परफेक्ट स्कोर की तरफ या फिर 95 मार्क्स की तरफ ला पाए या फिर 99 प्लस।
बिल्कुल, मैं आपसे फिर आखिरी में बात करूँगा, पहले बच्चों से बात करते हैं। यहाँ पे आ जाए, हर्षित तनेजा हैं, सारे के सारे सवाल ठीक कर दिए, मतलब ये कैसे, क्या प्रैक्टिस ऐसी थी या उस दिन कोई भगवान आप पे खुश थे कि भाई सरस्वती जो है ना, माता जो है ना आप पे खुश थी भी, जिस पे रख देंगे वही ठीक हो जाएगा, कैसे संभव हुआ?
मैं ना स्पेशली नोट्स बहुत फोकस करता था, मैं नोट्स ही बार बार रिवाइज़ करता रहता था। जैसे कोई क्वेश्चन गलत हुआ टेस्ट उसमें तो ही नोट्स ही रेफ़र करके करता था, तो मुझे ऐसा कोई दिक्कत नहीं आती थी, सब कुछ नोट्स में कवर ही था, तो ऐसा मुझे कुछ नया नहीं लगा।
पेपर करने में पूरा वक्त लिया या मतलब फटाफट करके, जिसको आते हो तो फटाफट कर देता है कई बार बच्चा?
मतलब हर क्वेश्चन में पूरा टाइम टाइम लगाया अच्छे से, हर एक सवाल को अच्छे से रीड किया और नोटबुक में सोचा कि ऐसा सवाल कहाँ पर किया था पहले, कहाँ किया है वैसे।
तो उसको फिर रीचेक भी करते हैं ऐसे बच्चों से, मैं इसलिए पूछ रहा हूँ ताकि जो लोग देख रहे हैं उनको पता लगे भाई ये स्टडी कैसे करते हैं और एग्जाम के टाइम में इनकी साइकोलॉजिकल जो स्टेटस होता है वो कैसे होता है। तो जो पेपर पूरा सोल्व कर लिया उसके बाद में थोड़ा उसको रिवाइज देखा भी कोई गलती तो नहीं जा रही है कहीं,
मैं
या यकीन होता है भी जो कर दिया वो फाइनली है?
वो फाइनली करता हूँ, रीचेक नहीं करता। मतलब मैं टाइम इसलिए थोड़ा थोड़ा क्वेश्चन उसी हिसाब से लगाता हूँ ताकि वापस रिपीट ना करना पड़े।
कितने घंटे की पढ़ाई रहती थी एग्जाम से पहले, मतलब लगाएं तो छः महीने पहले तक कितने घंटे आप पढ़ते थे पूरे दिन में?
Seven to eight hours.
Sufficient होता है? कई बच्चे सोचते हैं कि भाई अब बहुत पढ़ना चाहिए, उनको सोने के लिए बस चार पाँच घंटे चाहिए होते हैं, अदरवाइज पढ़ते ही रहते हैं।
इफेक्टिव स्टडी ज़्यादा मैटर करती है आवर्स से ज़्यादा, तो इसलिए सेवन।
Shobhit Sir की एक खास बात बता दो, मतलब जो आपने पकड़ ली और जिसके सहारे जो है ना तैर गए।
नोट्स बहुत अच्छे थे, मेरे को कोई कोई दिक्कत नहीं हुई बिल्कुल भी। और उसके अलावा असाइनमेंट टाइम टू टाइम पे मिलती रहती थी, डाउट लेना तो सर से स्लोट ले सकते थे।
अच्छा, एक और बता दूं मैं, एक बच्चा तो ऐसा है, अभी मैं मिलवाऊंगा उससे, कोटा जा रहा था Coaching के लिए, बीच में से आ गया वापस और यहीं आ रहा हूँ, नाइन्टी नाइन से ऊपर का स्कोर है। वो किधर है भाई?
आ जाओ आ जाओ, आप ही हो, फतेहाबाद से हैं आप ना? क्या नाम बेटा आपका?
मेरा नाम मयंक है।
अच्छा, तो ये कोटा की सलाह दी थी आपको किसी ने? कोटा जा रहे थे, बीच में से गाड़ी मोड़ ली, तो कहाँ किसने क्या कहा था कि कोटा में बहुत कुछ होता है, बढ़िया होता है?
हाँ जी, कोटा के बारे में तो सुना ही था कि वहाँ से अच्छा रिजल्ट आता है। तब तक ये नहीं पता था कि Hisar से भी इतना अच्छा रिजल्ट आ सकता है। तो बीच में मुझे Shobhit Sir मिले तो उन्होंने गाइड किया कि Hisar से भी
ये Shobhit Sir आपकी गाड़ी के बीच में खड़े हो गए थे, ये किसी ने गाइड किया भाई यहाँ पे मिल सकते हैं?
हाँ, किसी ने गाइड किया कि Shobhit Sir भी अच्छा पढ़ाते हैं, यहाँ से भी अच्छे रिजल्ट आते हैं।
अभी क्या कहेंगे, मतलब रिजल्ट तो आपका माशाल्लाह अच्छा आया, मेरे ख्याल 99 से अबव है, क्या परसेंटाइल है?
99.57।
ज़बरदस्त। एक बार ताली फिर हो जाए। भाई फतेहाबाद से आया और कोटा जा रहा था, सब कुछ बच गया, परेशानियां बच गई, सब कुछ बच गया, फ्यूल बच गया, एनर्जी बच गई, और इतनी हरासमेंट होती कोटा जाते आते, पेरेंट्स भी पीछे पीछे जाते हैं आपके यहाँ आके। तो अभी क्या एम क्या है?
अभी तो एम JEEAdvanced ही है और अगर उस इससे भी बेटर कॉलेज मिल जाए तो काफ़ी अच्छा होगा।
अच्छा, एक चीज़ और जानना चाहता हूँ, आप फतेहाबाद से आते हैं तो यहाँ पर रह रहे थे या अप डाउन करते थे फतेहाबाद से?
नहीं, मैं अप डाउन करता था रोज़।
ये भी एक अच्छी बात है भाई, देखो अप डाउन के बाद भी इतनी अच्छी परसेंटेज जो है ना बच्चे स्कोर कर रहे हैं ये। अच्छा, और जो है कहाँ कहाँ से पढ़े हैं आपने?
जी, Physics तो Shobhit Sir के पास और केमिस्ट्री स्काई सर के पास और मैथ गगनदीप सर के पास।
कहाँ से आते हैं बेटे आप?
Hisar से।
कितने परसेंटाइल आए हैं आपके?
99.48।
99.48, 99 से तो कम कोई है ही नहीं बच्चा, मतलब जो है ना जो भी है 99 से ऊपर ही जा रहे हैं सारे के सारे। क्या एम्बिशंस हैं, कहाँ पे एडमिशन लेना चाहते हैं?
मेरा भी मेन फोकस JEEAdvanced ही है, मतलब आईआईटी के थ्रू ही करना है।
ऑब्वियसली सभी बच्चों का यही मतलब मेंस के बाद में एडवांस का रहेगा, यानी कि आईआईटी का फोकस रहेगा। Shobhit Sir के बारे में कोई एक आधी बात, क्योंकि उनसे पूछेंगे तो बता ही नहीं पाएंगे, खुद के बारे में खुद बताता नहीं है, बच्चे बताते हैं। क्या खास बात है, कैसे पढ़ाते हैं?
Shobhit Sir की एक Best थिंग थी कि वो प्रैक्टिस के लिए पूरा टाइम दिया करते थे। मतलब अभी चैप्टर पूरा हुआ, कम से कम एक हफ्ता मिलता था और प्रैक्टिस कर लो तो वो चैप्टर पक्का। तो ये सबसे Best थिंग थी मतलब जो मुझे लगी यहाँ पे। नोट्स भी बहुत अच्छे हुआ करते थे, मतलब Best थे।
Practice makes a man perfect. आप कहाँ से हैं? थोड़ा थोड़ा सबसे पूछेंगे, सबके कुछ ना कुछ अच्छी चीज़ें होती हैं।
मैं Hisar से ही हूँ।
हम्म, Shobhit Sir के बारे में
सर कई कॉम्प्लेक्स चीज़ों को भी बड़े आसानी से समझा देते थे जो पहली बार देखने में मुश्किल लगती थी, बट जब सर समझाते थे तो काफ़ी आसान लगने लग जाती थी वो।
काफ़ी आसान लिखना चाहते थे। आप कहाँ से हैं बेटा?
Hisar से हैं हर्षित कड़वासरा।
क्या नाम है आपका? Physics बहुत मुश्किल लगती है बहुत से बच्चों को भी, Physics बड़ी टफ है, इक्वेशंस बड़ी टफ होती हैं, तो शुरू में लगती थी कभी टफ?
नहीं सर के साथ तो ऐसा नहीं लगा कभी, क्योंकि सर फॉर्मूले से ज़्यादा तो कंसेप्ट पे ही फोकस करते हैं, और तो उससे एक बार कंसेप्ट क्लियर हो गया तो फिर क्वेश्चन निकलने में कोई दिक्कत नहीं।
कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। आप कहाँ से हैं?
Hisar से।
Hisar से। Physics में मतलब इतनी हाई परसेंटाइल की उम्मीद थी पहले, मतलब प्रैक्टिस को लगते देखते हुए लगता था?
हाँ, उम्मीद पहले ही थी कि आ ही जाएंगे नंबर।
ये बहुत अच्छी बात है, मतलब बच्चे पहले से तैयार थे कि भाई पेपर कोई आ जाए क्रैक करना है, और ज़बरदस्त तैयारी, मतलब ये तैयारी जिसकी होती है उसी को उम्मीद होती है।
हाँ, ये तो है।
Shobhit Sir का कोई एक आधा कोई आइडिया चुराया आपने कि भाई ये, ये चीज़ से जो है ना हमारे दिमाग में चीज़ें घुस रही हैं?
सर की मतलब हाई लेवल थिंकिंग है बहुत ज़्यादा, तो मतलब सर क्लैरिटी बहुत है किसी भी कंसेप्ट में, सर अच्छा समझाते बहुत अच्छा है, मतलब तो जोर नहीं आता।
मतलब जिस बच्चे ने 200 की स्पीड से गाड़ी ड्राइव कर ली फिर 100 वाली में घबराता नहीं है।
हाँ, यही बात है। हम्म।
मतलब टफ से टफ सवाल जो है इनको आसान लगते हैं। क्या खास बात लगती है सर Qrius Classes की?
सर सर गाइडेंस बहुत अच्छी देते हैं मतलब सर टाइम भी पूरा अच्छी तरह देते हैं जब सर से मिलना चाहे मिल सकते हैं और सर अच्छी मतलब गाइडेंस देते हैं सब कुछ।
रात को कभी कोई सवाल कर रहे होते हैं बच्चे और कभी अटक जाए तो फ़ोन वोन उठाते नहीं उठाते?
सर को हम मैसेज कर देते सर रिप्लाई कर देते हैं सॉल्यूशन के साथ।
मैसेज कर देते हैं क्योंकि आजकल ज़माना मैसेजिंग का है और वो जागते रहते हैं। उनसे पूछेंगे कि वो कब सोते हैं रात को, आप कहाँ से आते हैं?
अ, मैं Hisar से आता हूँ।
अच्छा, क्या खास बात लगती है क्यूरियस ही क्यों, मतलब यहाँ पे क्यों आए थे?
यहाँ पर कंसेप्ट बहुत अच्छे से सिखाते हैं और मतलब यहाँ पर माहौल भी फ्रेंडली टाइप अच्छे से है मतलब अच्छे से सब है।
प्रेशर कितना होता है एग्ज़ाम के वक्त?
एग्ज़ाम के वक्त मेरे को तो ऐसे प्रेशर नहीं था ज़्यादा मतलब।
प्रेशर ये मैं पूछना चाह रहा था, बच्चों पे प्रेशर था ही नहीं, बिना प्रेशर के जब ये खेलते हैं ना, इनको पता है कि भाई सिक्स कैसे मारना है, चौका कैसे मारना है, क्यों यही बात है।
हाँ जी।
कैसी तैयारियां होती थी?
तैयारी बहुत अच्छी होती थी।
आप कहाँ से आते हैं?
मैं Hisar से ही आता हूँ। हाँ जी, तैयारी बहुत अच्छी होती थी, स्टार्टिंग से ही तैयारी बहुत अच्छी रही है इलेवेंथ क्लास से ही। उसके बाद क्लास में कभी दिक्कत नहीं आती थी और कुछ भी रटना नहीं पड़ता था क्लास में, तो समझ आ जाता था, इसकी वजह से क्वेश्चंस भी हो जाते थे पेपर में।
इनसे हमने सबसे बात कर ली। सर एक बार आप आ जाओ, दो तीन सवाल मेरे मन में रहते हैं। तो देखो बच्चों ने बता दिया कि आप कॉन्सेप्ट आपके बड़े होते थे, है ना, मैसेजिंग आपको जाती थी, तो बच्चे तो रात भर जागते हैं, तो लोग जानना चाहते हैं भी Shobhit Sir रात को सोते कि नहीं सोते हैं?
देखो सर, मैं तो बिल्कुल सोता हूँ। मैं हाँ ये ज़रूर कह सकता हूँ, बाय चांस जाग रहा हूँ उस टाइम पे और बच्चे का सवाल आ जाए तो मेरी कोशिश ये होती है कि मैं बच्चे को जवाब दूँ। मैक्सिमम मैंने आज तक के रिकॉर्ड में अगर मुझे याद है तो दो बजे तक तो रिप्लाई किया हुआ है, ठीक है। पर वो एक चलो हर रोज़ की बात नहीं होती, अलग बात होती है। और JEE Mains के रिजल्ट के साथ साथ मैं आपको और बताना चाहूँगा कि ये तो हमारे कुछ Students हैं जो 99 प्लस परसेंटाइल आ गए और बच्चों ने तो और भी काफ़ी टेस्ट दिया था, और हमारे कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जो इस पेपर में अच्छा नहीं कर पाए। अप्रैल अटैम्प्ट है उन लोगों के लिए और वो कुछ सिली मिस्टेक्स की वजह से कुछ स्कोर कम कर पाए, तो वो बच्चे हमारे लिए मतलब अच्छे से रिवीजन कर रहे हैं ताकि अगले अप्रैल रिजल्ट में वो और अच्छा परफॉर्म कर पाए। प्लस एक और बात क्या होती है कि इस तरह के रिजल्ट को देख करके जो हमारी टीम रहती है ना पूरी, अब टीम में मैं आपको बताता हूँ, मैं हूँ, सौरभ है, या फिर हमारे जो आगे जूनियर्स हैं सारे इलेवंथ क्लास के बच्चे डे वन पे हमसे पूछते हैं सर रिजल्ट क्या रहा अपना। जिस दिन रिजल्ट आया उस दिन आते ही पूछा। जब वो बच्चे देखते हैं कितना रिजल्ट है तो उन बच्चों को मोटिवेशन मिलता है कि भाई अगली बारी हमारी है, जो इन बच्चों ने टारगेट सेट किया है उस टारगेट से ऊपर रिजल्ट लाने की जिम्मेवारी उन बच्चों की होती है। तो ट्वेल्थ वाले बच्चे अपने नेक्स्ट अटैम्प्ट में इंप्रूव करने में लगे हुए हैं और जो जूनियर्स हैं वो सारे इस रिजल्ट से मोटिवेटेड हैं।
वैसे बिल्कुल मोटिवेटेड है। मैं बता देता हूँ बीच में जो लोग देख रहे हैं कि Shobhit Sir के जो जो सर्विसेज हैं वो अब्रोड के लोग भी ले रहे हैं, जो अब्रोड में बच्चे पढ़ते हैं। मुझे इसलिए पता है क्योंकि दो तीन साल पहले ही जिक्र भी आया था, इन्होंने मुझे कुछ चीज़ें दिखाई थी कि जो बाहर रह रहे हैं बच्चे, वो जो पढ़ रहे हैं उनकी ऑनलाइन क्लासेस भी हैं, क्योंकि यहाँ पर ऑफलाइन क्लासेस भी होती हैं और ऑनलाइन क्लासेस भी इनकी अवेलेबल होती हैं।
हमारे सारे बैच जो होते हैं ना वो लाइव टेलीकास्ट होते हैं। अभी भी हमारे पास बैंगलोर से भी बच्चा है, दिल्ली से भी बच्चा है, लखनऊ से भी बच्चा है, और अब्रॉड भी स्टूडेंट आप ही की वीडियो के माध्यम से आया था हमारे पास, जिसको हमने कोर्स पूरा कराया था। उसके बाद उस बच्चे का सिलेक्शन भी हुआ।
ठीक है, वो मेडिकल का स्टूडेंट था जिसने इंडिया आकर के एनआरआई कोटा था और टेस्ट देना था, इस टाइप से था, तो वो इस टाइप से है जी।
ज़बरदस्त है, एक बार फिर से ताली बजनी चाहिए, मतलब इन बच्चों के लिए ही बजनी चाहिए और Shobhit Sir के खास तौर पर बजनी चाहिए, क्योंकि एक बार तो कोई टॉप रह सकता है Institute, लेकिन लगातार पांच बार कोई चीज़ रहती है, लगातार पांच बार कोई Institute टॉप रहता है पूरे Hisar में, हंड्रेड परसेंटाइल Physics में जो आती हैं, तो फिर वो जब स्लोगन है ना, एक बंदे में दम है, तो Shobhit Sir में दम है। सौरभ भी यहाँ पर हैं और ये जो Qrius Institute है, मैं बता दूं कि आपको Hisar के सेक्टर तेरह की मेन मार्केट में है। आपका बड़ा रोल रहता है, मुझे पता लगा कि भाई इस Institute में सौरभ सबकी हिसाब किताब देखते हैं, उसके पास पूरा खाता रहता है, तो बच्चों का पूरा ख्याल रखते हैं।
अच्छे से रखते हैं सर, काफ़ी अच्छे से रखते हैं। मतलब बच्चों
तो इनको पेरेंट्स को थोड़ा बहुत बता देते हैं, कभी कभी कोई बच्चा लगे भी थोड़ा ढीला चल रहा है तो बता दो भी इनको फ़ोन करके।
हाँ हाँ सर, वो टाइम टू टाइम जैसा लगता है कोई बच्चा मतलब कम पढ़ाई कर रहा है या कोई दिक्कत आ रही है तो उसके घर पे कॉल करके मैं बता देता हूँ।
कुल मिला के पेरेंट्स की तरह पर यहाँ पर ख्याल रखा जाता है।
हमारे यहाँ पे एक तो मेडिकल के और नॉन मेडिकल के दोनों तरह के Students रहते हैं और मेडिकल और नॉन मेडिकल दोनों को अलग अलग असाइनमेंट मिलती है और मेडिकल के बच्चे अपना और तैयारी में लगे हुए हैं, उनका नीट का एग्ज़ाम बाद में है। दूसरी बात, हमारे यहाँ जो बैचेज रहते हैं वो नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ और ड्रॉपर हर क्लास के लिए रहते हैं। नाइन्थ और टेंथ क्लास का जो हमारा कोर्स रहता है वो फाउंडेशन कोर्स रहता है, जिसमें हम हफ्ते में एक या दो क्लास लेते हैं ताकि उनको एक स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन, एक इंटरेस्ट बन सके और आगे जा कर के उन बच्चों को हेल्प मिले। इलेवेंथ क्लास में हम लोग इस बार प्लान कर रहे हैं कि शायद एक ही बैच लेंगे और वो बैच में हम जेई और नीट दोनों की प्रिपरेशन कराएंगे अकॉर्डिंग टू कि बच्चा किसकी तैयारी करना चाहता है। क्योंकि इलेवेंथ क्लास के बैच इस बार हमारे दो थे तो हम ट्वेल्थ क्लास के दो ही बैच लेंगे और एक ड्रॉपर बैच रहता है हमारे पास। इसके साथ साथ हम लोग इस बार प्लान कर रहे हैं कि एक और बैच चलाने की, जिसमें जो गवर्नमेंट स्कूल से Students हैं या कोई इस टाइप से है जो प्रिपरेशन करना चाहता है उसको फ्री ऑफ कॉस्ट गाइड करें। इन ऑल थ्री all ऑल थ्री सब्जेक्ट्स की हम प्लान कर रहे हैं इस बार।
मतलब थोड़ी थोड़ी चैरिटी भी साथ में चलती है।
उसको स्टार्ट करेंगे Physics से एंड आफ्टर वन और टू मंथ हम लोग उसमें सब लॉन्च करना चाहेंगे और उसके लिए जो भी एनरोल करना चाहता है मतलब हमारे कॉन्टैक्ट नंबर पे व्हाट्सएप कर सकता है।
बिल्कुल कर सकता है। और ये आप तय मान लीजिए कि लिमिटेड सीट्स रहती हैं, यहाँ पर तो रहती रहती है, किसी और में मुझे नहीं पता रहती नहीं रहती, लेकिन यहाँ पर लिमिटेड सीट्स रहती हैं, इसलिए तैयारी अच्छी तरह से मुकम्मल होती है।
लिमिटेड सीट्स इस वजह से भी है क्योंकि लास्ट टू ईयर से मैं इलेवेंथ के दो बैच पढ़ा रहा था, इस बार हमारी प्लानिंग एक ही बैच पढ़ाने की है, जिस वजह से थोड़ा सा इश्यूज रह सकता है। पर मतलब ये है कि कोई दिक्कत नहीं है अभी, और आप अपना जो भी है इंक्वायरी आप कर सकते हैं और जैसे भी आप उसको प्लान आउट कर सकते हैं।
बिल्कुल इंक्वायरी आप कर सकते हैं, नीचे नंबर फ्लैश हो रहा है उस पर आप बात कर सकते हैं, उस पर मैसेज कर सकते हैं और नीचे कमेंट बॉक्स में भी अपनी बात आप लिख सकते हैं। कुछ पूछना चाहें तो पूछ भी सकते हैं। शेयर इसको दबा के करें, क्योंकि और बच्चे जो इस लाइन में करियर बनाना चाहते हैं, इंजीनियरिंग में जाना चाहते हैं, JEE Mains, JEEAdvanced और आई आई टीज़ में उनका फोकस है, तो उनको एक अलग सा मार्गदर्शन मिलेगा, उनको पता लगेगा कि यहाँ पर स्कोर क्या रहता है, यहाँ से बच्चे फिर किधर के लिए निकलते हैं। दबा के कमेंट करें, शेयर भी करें और आप देखते रहें Ekmat Post.